आज हमने अपने स्टूडियो नवोदे प्लस टाइम्स में बवीना की एक ऐसी सक्सियप को आमंत्रित किया है जिन होने दंगल यानि कुस्ती के छेतर में बवीना को बहुत से अमूल और कीमती पहलवान दिये हैं इन पहलवानोंने बवीना के बाहर यानि बुंदेल खंड के बाहर भी प्रदेश इस्तर पर और राष्टर इस्तर पर देश का नाम गौरवानवित किया है तो मेरे साथ मौझूद हैं बवीना के गणेज बैयाम साला के खलीफा चंदर प्रकास राय पहलवान मैं कुछ इन पहलवान जी के बारे में आपको बता दूँ 1970 में इन्होंने बवीना गणेज ब्यायम साला से अपनी पहलवानी का केरियर प्रारम किया था और 1983 में मरहुम हाजी उस्ताद मलू खां की नेतरत में इनको बवीना गणेज ब्यायम साला में खलीफा के पत पर मनोनीत किया गया था अपने खलीफा के पत पर रहते हुए इन्होंने बवीना को कई पहलवान दिये हैं और साथ ही ये बहुत अच्छे रेफरी भी है इनकी रेफरी सिफ इतनी नणायक और इतनी निस्फक्च होती है कि इनको उत्तर प्रदेश में होने वाले और मत प्रदेश में होने वाले त एक बिसाल ब्राट दंगल का आयोजन होने जा रहा है जो कि बसंत पंचिमी के उपलक्ष में मेले के उसमें होता है जहां दस दवसीय मेला लगता है तो बारा फरवरी को एक दंगल ब्राट होने जा रहा है तो उस दंगल की भी जानकारी हम इन से लेंगे तो सबसे पहले मैं आप से जानना चाहूंगा कि आपने ये जो कुस्ती का अपना केरियर प्रारम किया है इसके बारे में बताएं और अपनी उपलबधियों के बारे में आप बताएं सबसे पहले सीरी करेज बयाम साला में परिवेश किया हमने इसके बाद हमें दंगल कुष्थिनों का बड़ा स्वोख लागा तब जहां भी कुष्थिन होती थी हम और हमीत हमाँ साथी थी हमें हम दोनों जाती थे लोकल कुष्थिं हमें लगभाग हम तीन से कुष्थी अभी तक और हम दिर्णाय की भूमका उनिस से सुरू कर दी थी और सिरीगड़ेश ब्याम साला एक जीविशन लबस्ता में था जब हम गए तो हुआ केवल सीटेंट अलिंग हुई थी इसके वाद डाक्टर चन्पाल सीनिय अरफ से हम लोग मिले तो हुआ उन्होंने अपनी स ज्यादा तो कुष्टिया होती है जो हम जिला इसकार से लेके यूपी और इंडिया और विदेश तक जाते हैं वो एक आधार होता है मेट के द्वारा अभीना में आपने अपनी पहलवानी के कैरियर में क्या-क्या उपलब्दियां हासिल की हैं बभीना में जब हम जब से आपको 1983 से खलीफा का पदवार मिला है तो इस पदवार को ग्रण करने के बाद आप कितने सक्सेज यानी सफलतम पहलवान बवीना को जे चुके हैं हमने सौकतली को बनाया इसके वाद सौकतली के वाद अनल भी रहे पुत्तर प्रदेश में 48 क्लो बजन पर समस्तान पराप्त किया उन्होंने अलबीम जासी में सौकतली ने भी आदमगर में संद बावन किलो में इपी गोड लिया इसके वाद संकर पहलवान में बुनेल खंड के सोरी की पादी ली फिर रामन पहलवान में बुनेल खंड के सोरी की पादी ली और संजाय राय पांच बार बुनेल खंड कुमार बने और एक बार बिरिजिस राय हमारा छोटा लड़का है हमने तीनों लड़के पेलबान मनाए और इसके बाद और भी देवन रहें जिंद्यान है यह रहें बर्टमान में सतेंद्र जो पिछले बार 17 जनवरी अभी 14 जनवरी 15-16 जनवरी को 2020 में करार खेड़ा मत को देजिए आपको ऐसा अपना अविस्मरणीय पल बताईए रेफरी सिपका जो आपको बहुत अच्छा लगा हो जहां आपको काफी आनंद आया हूँ हमने सबसे जागा रेफर सिपका समय केपी सिंग ककाजु कब देज़र में दिया पहले मिट्टी में कुस्तिया होती रही हुआ और उने के पिताजी के टेम से हम वह लड़ते रहे कुस्तिया सबसे बड़ी कुस्तिया की नाम होती आज वो दंगल ककाजु के केपी सिंग पिछोल विदायत के नेतुत्र में होता है जहां माजीवान सतस्वी है और वहां लगवक 10 लाग रुपए खर्च की जाते बदेज़कंड केशरी और भारत केश्री दंगल कायुजन होता है अभी जो आगामी 12 फरवरी को बबीना के सुकमा डुकमा बांध पर जो दंगल राजिस्तरी आयोजित हो रहा है इस दंगल में कौन मुकतीदी रहेगा कौन क्या रहेगा ये थोड़ा बताएं हमारे दर्सकों को बसंद पंसमी के उप्लक्स दंगल में जो 31 दंगल है जो हम कुई ने सुरू किया था हुआ टीचर रहा है हम 35 सार और हम ने एक व्यामसाला का मिर्मान की जाओं प्राइमरी स्कूल से लगी हुई रागपर मुकतालबैट के दौरा बनवाई गई और हम वहाँ समय से जाते हैं कभी जबी हपते में दो बार जाते हैं और बच्चों को ह मुकत की डीयम आ रहा हैं जिलादकारी जहां सी नहीं ललतपूर और एससपी एक बेज हैं गो आ रहा हैं तक अध्यक्त करने आ रहा हैं और इस कुष्टी नहीं जो है सबसे अच्छा पहलों हमने बुलाया है जो दो साल पहले यहां आया था गड़ेश व्यामसाला बवीना कि द्वारा जो दंगल उगादा बवीनानों उसमें आया कि हमारे साकर नूर मेर्ट से इस समय आकर नूर बहुत अच्छा पहलवान है बांदानों उन्होंने बांदा के पास लुकतरा गाउं हैं 10 किलो मीटर पर रहु हैं जीतू यादा बुदेल खंड केस्टी बर्तमान 2020 जो केपी जिंग यहां बने 26 जन्वादी को ग्वालियर में मत्प्रिदेश केजरी की दंगल में मत्प्रिदेश की पादी उन्होंने ली मात्र 4 मिनट में कला जंगदाव पर जिसका बजन मात्र 70 किलो साकर ने उन्हें परस की है मुअरे चैनल के मात्यम से आप दर्सकों को क्या संदेश देना चाहेंगे यानि क्या अपील करना चाहेंगे इस दंगल के बारे में जो 12 फरवरी को आयए जिहरी थोरा है धो दंगल को से यही अपील करना जाते हैं कि अधी सरकार हमें मदद देते हैं जो अभी बांध पर जंता हमारी बेक्टी अगर कोई यहां स्टेडियम बन जाए तो गंगल की हम रूप लेका और आगे बला सकते हैं हम भारत के इसी गंगल काईजन कराने के लिए ड्रसंकल्प रहेंगे तो यह थे हमारे बवीना के गणेस बयाय मिसाला के खलीफा चंदर परकास पहलवान जिन से अभी आप रूबरू हो रहे थे तो मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा चंदर परकास पहलवान जी के सुपत्र संजय राय उन्होंने भी कुस्ती के छेत्र यानि दंगल के छेत्र में काफी उपलब्दियां हासिल की हैं और बरतमान में आप उन्होंने दंगल यानि कुस्तियों को छोड़ दिया है लेकिन आज भी वो इस कुस्ति और दंगल जैसी कला से लोगों को लाभानवित करा रहे हैं और समय समय पर सहयोग देते रहते हैं